हलो गईज, सचिनवाजे को लेकर एक बड़ी अपडेट आ रही है और सचिनवाजे के उपर एक बड़ी कारवाई की गई है वो भी माहरास्ट गौवर्मेंट के द्वारा तो गईज, आप सोच सकते हैं कि काफी टाइम बाद जो है सचिनवाजे को उपर एक बड़ी कारवाई हुई लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि सचिनवाजे को उपर ये कारवाई उस टाइम हुई जिस टाइम सचिनवाजे ने दो ऐसे लोगों का नाम लिया है जो उस पूश्ताज में कल जो है एक निउस सामने आई थी जो को मैंने आपको बताया था कि सचीन वाजे ने दो लोग नाम लिया था एक तो सिवसेना का एक मिनिस्टर है जिसको अभी पब्लिक नहीं किया गया और साथ में ही एक मुंबई पुलिस का एक पुलिस इस्पेक्टर जो भी एक बड़ा अधिकारी है जिसके बारे में भी अभी किसी का भी नाम जो है पब्लिक के सामने नहीं किया गया लेकिन सबसे बड़ी बात जो अभी सामने आ रही है कि एक बड़ी कारवाई तों क्योंकि उनका जो है आरोब जो है सिद्ध हो चुका है कहीं न कहीं से उनके खिलाप कई बड़े एविडेंस मिल चुके हैं तो अब जो है उनका उपर कारवाई कर दी गई है और उनका जो है सस्पेंशन लेटर तयार हो गया है लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप लोग सामने आ रहा है वो सुसान सिंह राजपूत और दिशासालियान मडर केस में क्योंकि सुसान सिंह राजपूत और दिशासालियान मडर केस उसी टाइम सामने आया था जिस टाइम इन्हों ने जो है जो है ज्वाइन किया था मुंबई पुलिस क्राइम ब्रांज को तो इन्हो बाद फिर 13 या 14 जुन जो कि आज तक कंफर्म नहीं हुआ सुसान सिंग राजपूत का मडर्फ हुआ तो कहीं न कहीं से आप इनके उपर सचीन वाजे जो हैं इनके उपर आरो प्लगना इस्टार्ट हो गया है कि ये जो हैं ये क्या उस टाइम वहीं पर थे इनको इनी सब चीजों के लिए क्या बुलाया गया था महाराज पुलिस के अंडर में मलब मुंबई पुलिस के अंडर में क्या यही सारे काम करने के लिए बुलाया गया सा सचीन वाजे को तो कहीं न कहीं अभी जो है एजेंसीस की तरफ से बड़ी कारवाई की जा रही है NIA ने अपनी तरफ से पूरी बड़ी कारवाई की है लेकिन अब जो सुनने में आ रहा है कि इसमें जो है CBI जो जांच कर रही है उसका भी कहीं न कहीं से ध्यान इसकी तरफ चला गया है कि आखिरकार क्या सचिन वाजे उस टाइम थे जिस टाइम सुसान सिंग राजपूत का केस का छानबीन चल रहा था सवारी सुसान सिंग राजपूत की डेथ हुई थी उस टाइम जब मुंबई पूलीस वहाँ पहुची थी क्या सचिन वाजे वहाँ पर गए थे इन सब चीजों को लेकर भी काफी अपडेट आ रही है